इस एपिसोड को समझने के लिए आपको एपिसोड 19 देखना होगा। इसके लिए आई बटन पर जाइए या फिर डिस्क्रिप्शन में लिंक पर क्लिक कीजिए।
What's up guys, welcome back to Critics Anime.
आज के इस एपिसोड में हम देखने वाले हैं one punch man episode 20 को। तो चलिए बिना किसी टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं। एपिसोड के स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि सुइरी मैच जीत जाता है because Saitama disqualify होता है। सो नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कमेंटेटर कहता है कि आप सभी को यहीं पर रुकना पड़ेगा क्योंकि सिटी में बहुत सारे मॉन्स्टर आ चुके हैं। उसके बाद लोग सोचते हैं कि यहाँ पर रुकेंगे तो सेफ रहेंगे। Then सुइरियो कहता है कि अच्छा हुआ मैं जीत गया, बट फिर भी वो बंदा बहुत ताकतवर था। वेल वो सैतामा की बात कर रहा होता है। Then वो सोचता है कि जाने दो, क्या ही फ़र्क पड़ता है। अगले सीन में उन्हें स्टेडियम के ऊपर क्रो मॉन्स्टर्स दिखते हैं, जिससे कि वो सारी पब्लिक डर जाती है और सोचने लगती है कि अब हम मारे जाएंगे। फिर बाकी के जो मार्शल आर्टिस्ट थे वो भी डर जाते हैं। फिर वहाँ पर एक बहुत बड़ा सा राक्षस आता है जिसका नाम गोकेत्सु होता है और वो कहता है कि सारे हीरोज़ मेरे सामने झुक जाओ। सब ये देखकर डर जाते हैं और कहते हैं कि ये मॉन्स्टर यहाँ पर कैसे आ गया। गोकेत्सु कहता है कि पूरी सिटी मॉन्स्टर्स के कंट्रोल में है, इसीलिए तुम भी झुक जाओ। फिर स्नेक्स और मैक्स कहता है कि हम ऐसा होने नहीं देंगे, तुम मारे जाओगे हमारे हाथ से। गोकेत्सु उन्हें दो किक मारता है और दोनों भी हवा में गायब हो जाते हैं। उसके बाद गोकेत्सु कहता है कि देखो, सिर्फ एक ही किक में वो दोनों कितनी दूर चले गए बेचारे। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि गोकेत्सु अपना परिचय देकर कहता है कि मैं हूँ गोकेत्सु। ये सुनकर सब कहते हैं कि क्या गोकेत्सु, ये तो हमारे साथ में ही हीरो था। फिर लोग कहते हैं कि नहीं, ये गोकेत्सु नहीं हो सकता, गोकेत्सु तो हार गया था और मर गया था। Then हम एक फ्लैशबैक देखते हैं जिसमें गोकेत्सु जख्मी पड़ा हुआ था और मरने ही वाला था, बट मॉन्स्टर उसे उनकी एसोसिएशन लेके गए और उसे एक चांस दिया कि तुम मॉन्स्टर बन जाओ तो हम तुम्हें छोड़ देंगे और तुम पावरफुल भी हो जाओगे। उसके बाद गोकेत्सु उनकी ऑर्डर मान लेता है और पावरफुल बन जाता है। अगले सीन में हम देखते हैं गोकेत्सु इन सारे हीरोज को भी कहता है कि तुम भी ये मॉन्स्टर सेल्स खा लो और हमारी तरह पावरफुल हो जाओ। ये सारी चीज़ मॉन्स्टर एसोसिएशन का चीफ भी देख रहा होता है अपने टेलीविजन पर। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि सारे हीरोज कहते हैं कि हम ये सब नहीं करेंगे, ये पिल्स हम नहीं खाएंगे। पर उनमें से कमज़ोर सा बंदा आगे आकर कहता है कि मुझे मरना नहीं है, मैं ये खा लूँगा। और आगे जाकर वो उनमें से एक मॉन्स्टर सेल को खा लेता है। फिर उसमें चेंजेस आते हैं और एक बड़ा मॉन्स्टर बन जाता है और कहता है मुझ में तो अब पावर आ चुकी है। तभी पीछे से एक बंदा आता है जिसका नाम होता है चोजे, और वो उस बंदे के पीछे आकर उसका गला घोट देता है, जिससे कि वो मॉन्स्टर बनने के बावजूद भी मर जाता है। फिर चोजे कहता है कि नॉर्मल सा बंदा अगर इतना पावरफुल बन सकता है तो मेरे जैसा दिग्गज कितना पावरफुल बनेगा। बाकी हीरोज कहते हैं कि चोजे क्या बोल रहे हो, ऐसा मत करो, तुम ये पिल्स नहीं खा सकते। बट फिर भी चोजे उन सेल्स को खा लेता है और एक बड़ा सा रेड स्कल बन जाता है।
अब मैं सबसे पावरफुल हूँ, अब मुझे कोई नहीं रोक सकता। <laughs> अब शायद मेरी बारी आ चुकी है, मुझे इन सबको मार गिराना होगा और फिर से हीरो बनना होगा।
ये कहने के बाद सूर्य आगे बढ़ता है और जो मॉन्स्टर सेल्स खाकर हीरो मॉन्स्टर बन चुके थे उनको पकड़ के बहुत मारता है और उनको मारने के बाद रुक जाता है। सूर्य कहता है कि मॉन्स्टर सेल्स खाकर भी ये मेरे सामने कुछ भी नहीं थे। ये देखकर बाकी हीरोज भी चौंकते हैं और कहते हैं कि वाह, सूर्य सच में कितना पावरफुल है। उसके बाद रेड स्कल और सूर्य की फाइट हो जाती है और वो दोनों को दिग्गज टक्कर दे रहे होते हैं। फिर हम देखते हैं कि रेड स्कल अपने सींग सुइर्यू के डैश में घुसा देता है। उसके बाद हम देखते हैं कि सुइर्यू को कुछ नहीं होता और कहता है कि आजा फिर से मेरा सामना कर।
सस्ता रेड स्कल यानी चोजे कहता है कि मैं सबसे पावरफुल बन चुका हूँ और जो मेरे से कमज़ोर है वो इस दुनिया में रह नहीं सकते, इसीलिए उन्हें मरना ही होगा।
फिर चोजे सुइर्यू के ऊपर वो सुपर बीम फेंकता है, बट सुइर्यू उसे डॉज कर सबको बचाता है। फिर सुइर्यू आगे जाकर उसके मुंह पर एक किक मारता है जिससे कि चोजे पीछे जाकर गिरता है। फिर चोजे जब खड़ा होता है तो उसे समझ में आता है कि उसके सींग टूट चुके हैं। सुइर्यू कहता है कि सस्ते रेड स्कल, तुम मुझसे पंगा लेगा, फिर से चांस देता हूँ, आजा। And then at last Suiryu अपना सुपर फाइनल मूव देकर चोजे को मार देता है।
सुइर्यू गोकेत्सु से कहता है कि तुम्हें क्या लगता है कि तुम्हारे मॉन्स्टर सेल्स कुछ काम के थे? सारे के सारे मेरे हाथों मर गए।
वो कमजोर नहीं, तुम ज्यादा पावरफुल हो सुइर्यू। अब सोचो अगर तुम मॉन्स्टर सेल खाओगे तो कितनी पावरफुल हो जाओगे, इसीलिए तुम्हें मारना बेकार रहेगा। इसीलिए तुम इस मॉन्स्टर सेल को खा लो और इन कमजोरों से बहुत आगे चले जाओ।
सुइर्यू कहता है कि ये बात तो सही है कि ये मॉन्स्टर सेल खा के मैं पावरफुल हो जाऊंगा। फिर वो कहता है कि बट फिर भी मैं नहीं खाऊंगा, तुझे क्या लगता है कि तेरी बातों में आकर मैं बहक जाऊंगा? बिल्कुल नहीं। सब ये देखकर कहते हैं कि वाह सुइर्यू, तुम कितने अच्छे हो, तुमने अच्छा डिसीजन लिया। फिर हम देखते हैं कि सुइर्यू को एक पंच पड़ता है और सुइर्यू नीचे ज़मीन पर गिर जाता है। उसके बाद उसके मुंह से खून भी निकल जाता है बहुत सारा और वो शॉक में होता है। दूसरी तरफ सिटी में गारव का कुछ अलग ही चल रहा होता है, उसे सबसे पावरफुल बनना होता है, इसीलिए वो सभी एस रैंक हीरो से लड़ रहा होता है। नेक्स्ट सीन में सुइर्यू कहता है कि मैंने इस गोकेत्सु को अंडर एस्टिमेट कर लिया था, ये तो बहुत ही पावरफुल है। तभी हम देखते हैं कि क्रो मॉन्स्टर सारे हीरोज़ को पंच मारकर गिरा देता है। ये देखकर सुइर्यू कहता है कि अरे ये क्या हो गया, ये क्रोज यहाँ पर कैसे आ गए। उसके बाद ये चांस देखकर उसे गोकेत्सु पकड़ लेता है और ऊपर खींचता है और उसकी हाथ की हड्डी तोड़ देता है और फिर उसे नीचे फेंकता है। तभी सुइर्यू सोचने लगता है कि मैं इसके सामने नहीं टिकूंगा। एंड then नीचे गिरने के बाद उसे क्रोज घेर लेते हैं और गोकेत्सु क्रोज को ऑर्डर देता है कि इसे खा लो। फिर सुइर्यू खड़ा होता है और क्रोज उस पर अटैक ही करने वाले होते हैं तो वो उन्हें डॉज करता है। पीछे से ये सब बाकुजान देख रहा होता है जो कि सुइर्यू के जैसा एक हीरो होता है, बट बाकुजान उसे बहुत पसंद नहीं करता, इसीलिए बाकुजान उसकी हेल्प नहीं करता। सुइर्यू कहता है कि तुम मेरी हेल्प करो नहीं तो ये मुझे मार डालेंगे। फिर बाकुजान कहता है कि मैं इन सुपर सेल्स को खाकर और भी पावरफुल बन जाऊंगा और तुम्हारी हेल्प नहीं करूंगा। फिर हम देखते हैं कि सुइर्यू ये देखकर बहुत ही शॉक हो जाता है कि ये सब ऐसा क्यों कर रहा है। गोकेत्सु कहता है कि अच्छा है, कोई ना कोई तो माना। फिर बाकुजान एक छोड़कर बहुत सारी मॉन्स्टर सेल खाता है, इसीलिए उसे सहन नहीं होता और वो बेहोश हो जाता है। नेक्स्ट सीन में ही स्नेक्स और मैक्स वहाँ पर आते हैं सुइर्यू को बचाने के लिए अपने कॉस्ट्यूम्स में। स्नेक्स और मैक्स को देखकर सुइर्यू बहुत खुश होता है कि ये उसे बचाने के लिए आए। फिर वो दोनों कहते हैं कि तुम पीछे हट जाओ, हम तुम्हें बचा लेंगे। उसके बाद स्नेक्स कहता है कि मैं अपने कॉस्ट्यूम में आया हूँ जिससे कि मुझे कुछ नहीं होगा। उसके बाद मैक्स भी कहता है कि हाँ, मैं भी मेरे कॉस्ट्यूम में आया हूँ जिससे कि मेरी रफ्तार बहुत तेज़ हो गई है। फिर वो तीनों मिलकर उन क्रो मॉन्स्टर से लड़ते हैं जिससे कि क्रो मॉन्स्टर मर जाते हैं। नेक्स्ट सीन में सुइर्यू और बाकी वो दोनों बहुत खुश होते हैं कि उन्हें सबको मार दिया। फिर सुइर्यू कहता है कि चलो अब हम भाग जाएंगे, बट वो दोनों नहीं मानते। फिर सुइर्यू कहता है कि चलो क्या कर रहे हो तुम सब, तुम इस गोकेत्सु से नहीं लड़ सकते, ये वो ताकतवर है।
और ये कहकर वो कहता है कि मैं तो भाग चला, मैं नहीं लड़ सकता, इससे मैं मर जाऊंगा। और उसके बाद उसके सामने आ जाता है बाकुजान, जो कि एक बहुत बड़ा मॉन्स्टर बन जाता है। Then वो एक पंच मारकर सुइरियो को जमीन में गाड़ देता है। गोकेत्सु ये देखकर कहता है,
मुझे लगा था कि ये मर गया, बट इसकी बॉडी ने उस मॉन्स्टर सेल को अडॉप्ट कर लिया।
ये देखकर बाकुजान कहता है कि हाँ मैं बाकुजान हूँ और बाकुजान कभी मरता नहीं। Then हमें एक मॉन्स्टर चीफ को दिखाया जाता है जो कि बड़े मॉन्स्टर से बात कर रहा होता है। वो कहता है कि हमारे तीनों मोटिव पूरे हो रहे हैं, हमने सारे लोगों में खौफ का माहौल पैदा कर दिया है, एक बड़े से आदमी के बेटे को अगवा भी कर लिया है और हमारा तीसरा मोटिव हमने आधे से ज़्यादा हीरोज़ को मॉन्स्टर में कन्वर्ट कर दिया है और हमारे एक साथी ने जेल पर कब्जा करके वहाँ के बदमाशों को अपनी टीम में भी कर लिया है। चीफ मॉन्स्टर देखता है कि गोकेत्सु का काम अभी तक पूरा नहीं हुआ, इसीलिए वो उसके लिए एक मैसेज भेजता है और उसमें कहता है कि जल्दी से जल्दी वापस मॉन्स्टर रियलम में आ जाओ। इसके लिए गोकेत्सु बाकुजान से कहता है कि जल्दी से जल्दी चलो, हमें जाना है। और फिर बाकुजान कहता है कि मैं नहीं आऊँगा, इसीलिए गोकेत्सु से समझाता है कि आना ही पड़ेगा, तुम यहाँ पर सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट नहीं हो, बाकी इस तरह के हीरोज़ भी आ जाएंगे यहाँ पर जल्दी। फिर बाकुजान कहता है कि मैं इस बंदे को मारे बगैर नहीं जाऊँगा। फिर सुइरियो नीचे गिरता है और कहता है कि प्लीज़ बाकुजान मुझे छोड़ दो, मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है। और फिर सुइरियो डर के मारे बहुत ज़ोर से चिल्लाता है कि बचाओ प्लीज़, कोई मेरी हेल्प करो, क्या कोई यहाँ पर है नहीं जो मेरी हेल्प करेगा। और वो सभी हीरोज़ को पुकार रहा होता है। बाकुजान कहता है कि यहाँ पर तुम्हें बचाने के लिए कोई नहीं आएगा, तुम मरने वाले हो। फिर सुइरियो सोचने लगता है कि क्या सच में मैं मरूंगा, क्या सच में ये मेरी मौत होगी। तभी हम देखते हैं कि स्नैक्स और स्नेक्स को बचाकर कोई बंदा दूर जाकर ले जाता है। ये देखकर बाकुजान कहता है कि ये क्या, ये बंदा कौन है जिसने उन दोनों हीरोज़ को बचा लिया। सैतामा आकर कहता है कि कोई नहीं, बस मैं एक मामूली सा हीरो हूँ। फिर सैतामा आगे बढ़ते हुए कहता है कि सूरी तुमने अच्छी फाइट दी, इसे आगे से मैं संभालूंगा। और इसी के साथ ये एपिसोड यहाँ पर ख़त्म हो जाता है।